नवंबर दिसंबर गेहूं की किसमें सबसे ज़्यादा उपच देने वारी किसमें 100% सहीं बीच और बीच का नाम वेराइटी आज बताऊंगा मैं तो पूरा वीडियो देखिए लास्ट तक आईए हम इस वीडियो में सिखें गेहूं की किसमों के बारे में जो टाप वेराइ उस दिन में यह पकर त्यार हो जाती है पंजाब गुजरात हर्याना उतरप्रदेश मत्यप्रदेश में बोया जा सकता है सहाथ से सत्तर कुंटन प्रति हक्टेर इसको उपच प्राप्त होती है सेकंड किसमा बताने से प्रहले हमारे चैनल को जो गवर्मेंट रोजगारे उ डालते रहेंगे तो सब्सक्राइब प्लीस एंड शेर कीजिए अपने फ्रेंड्स लोगों को सब्सक्राइब जरू सेकंड बात करते हैं डब्ली एच ग्यारा जिरो पांच एक नॉम्बर से तीस नॉम्बर की बीच में बोया जा सकता है एक सो चालीस एक सो पचास तेन में पकर त्यार हो जाता है पंजाब गुजरात हारियाना उत्रप्रदेश मद्यप्रदेश में बोया जा सकता है साट से सतर कुंटन पर हेक्टेर में हैं इसकी उपच हमें प्राप्त हो जाती है यह भी एक सेकंड नमर की अच्छी किसम है थर्ड बात करते हैं एक नमबर से तीस नमबर एक सो चालीस एक सो पेतालीस दिन में पकर त्यार पंजाब गुजरात हर्याना उत्तरप्रदेश मद्यप्रदेश में यह बोया जा सकता है सहाट से 168 कुंटन प्रती हेक्टेर उत्पाद होता है मेरे द्वारा बताई जाने वाली सभी यह किसमें आपको सरकारी आफिस में मिल जाएगी या अनुसंदान केंद्र से मगवार चवती बात करते हैं एक नमबर से तीस नमबर इसे पचास से सहाट देन में पकर त्यार पंजाब गुजरात हर्याना उत्तरप्रदेश मद्यप्रदेश में बोया जा सकता है सहाट से 65 कुंटन प इसकी आसानी से उपच प्रात हो जाती है तो यह पंजाब में अधिक्तम बोया जाता है और इसका उत्तपादन अहरपूर मात्रा में लिया जा सकता है क्योंकि है बहुत जल्दी पकती है बात करते हैं डी बी डाल्यू अट्थाएसी एक नॉंबर से तीस नॉंबर के बीच में लगाया जा सकता है एक्सो पेतिस एक्सो चालिस दिन में उपच प्राप्त होती है पंजाब गुजरात हर्याना उत्तरप्रदेश कि पंजाब के नाम से प्रचते प्रती हेक्टेर इसकी उपच अशैनिस जा सकती है पंजाब से सबसद्डिकमातर में बहुआ जाता है तो आप हलकी भूमी अगर आपके पास है तो इसके बाद लास्ट की बात कर लेते हैं जो कि यह एक अच्छी उत्तम किस्म की वेराइटी है तो दस नुवंबर से तस दिसमबर तक इसको ब्वा जा सकता है यह लेट लतीव वाली वेराइटी कहला थी लेट दस दिसमबर तक भ तो दोस्तो आगे भी हम इस परकार से लाएंगे चैनल को सब्सक्राइब चरूर कर देगे